जय हिंद साथियों, win IAS के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम MPPSC mains GS paper two के part B health and education के 3 मार्कर डिस्कस करेंगे। साथियों, 3 मार्कर MPPSC mains के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, जो कि आप अच्छा लिखकर, सटीक लिखकर इसमें बहुत अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। और मार्क्स लाने के लिए किन किन बारीकियों का ध्यान रखना होता है, वो सभी बारीकियां मैं इस लेक्चर में आज आपको बताऊंगा। आप उन्हें ज़रूर ध्यान रखें, इससे आपका स्कोर इम्प्रूव होगा। साथियों, आज जो पेपर डिस्कस कर रहे हैं ये health and education का 1 अगस्त को हुआ था, उसके सभी 3 मार्कर्स को हम इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहला जो क्वेश्चन था हमारा वो covid-19 था, तो लिखेंगे इसमें कोरोना वायरस समूह से या कोरोना वायरस से होने वाली एक संक्रामक बीमारी है। इसका पूरा नाम अगर देखें तो कोरोना वायरस डिसीज़ 19 या covid-19 के नाम से भी इसको जाना गया है और यह नाम डब्ल्यू एच ओ द्वारा दिया गया है। कोरोना के लिए जो टेस्ट प्रचलित है वो है रैपिड एंटीजन टेस्ट और R T P C R test. साथ ही इसके लक्षण भी लिख सकते हैं, जैसे कि, अ, सर्दी, खांसी, बुखार और उसके बाद अल्टीमेटली सीरियस ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स को ये क्रिएट करता है। ठीक है, और ये वर्ष 2019 के लिए महामारी या पैंडेमिक घोषित किया गया है, जो कि डब्ल्यू एच ओ द्वारा ही घोषित किया गया है। ठीक है, ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लिख कर, साथियों ये जो पॉइंट्स है ये, अ, एक मॉडल आंसर है। इससे बेहतर भी अगर आपके पास अगर कुछ पॉइंट होते हैं तो वो भी आप लिख सकते हैं और अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि इन्हीं पॉइंट से आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ये सिर्फ आपके प्रैक्टिस के लिए और मॉडल आंसर के लिए लिखे गए पॉइंट्स हैं। ठीक है साथियों, सेकंड पॉइंट जो हमारा था या क्वेश्चन था परिवार नियोजन, तो लिखेंगे इसमें परिवार नियोजन परिवार के आकार को निश्चित संख्या या समूह में निर्धारित करने की प्रक्रिया है। यह एक समवर्ती सूची का विषय है क्योंकि इसके राज्य और केंद्र दोनों इसके लिए नियम बना सकते हैं। इसके लिए उपाय जो है वो नसबंदी, गर्भ निरोधक गोलियां, हम दो हमारे दो, ठीक है, ये बच्चों के संदर्भ में कहा गया है, जैसे जागरूकता अभियान चलाकर इसको, अ, इम्प्लीमेंट किया जाता है। साथ ही परिवार नियोजन का एक जो उद्देश्य होता है वो जनसंख्या नियंत्रण होता है, साथ ही बेहतर स्वास्थ्य, शिक्षा, इनको भी आधार लेकर इसका परिवार का नियोजन किया जाता है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट देखते हैं एनपीआर। सबसे पहले इसका फुल फॉर्म लिखेंगे हम। फुल फॉर्म होगा इसका राष्ट्रीय जनसंख्या नियंत्रण या National population register भी कहा जाता है इसे। ठीक है, यह सभी भारतीय निवासियों की पहचान का एक डाटाबेस है। यह डाटाबेस भारत के रजिस्ट्रार जनरल और जनसंख्या आयुक्त द्वारा मैनेज या मेंटेन किया जाता है। भारत के प्रत्येक निवासी या सामान्य निवासी को स्वयं को एनपीआर में पंजीकृत कराना अनिवार्य है। पंजीकरण में बायोमेट्रिक पहचान और वंशावली को दर्ज किया जाता है। तो इसमें कई सारे पॉइंट्स हैं साथियों, जिसमें से आप कुछ पॉइंट या इन सभी पॉइंट को लेकर अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था डीपीटी। यह 3 बीमारियों के निदान हेतु टीकाकरण की एक प्रणाली है, जिसमें डिप्थीरिया, डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस, टिटनेस, ठीक है, और यह टीके बाल्यकाल में 2 माह से 15 माह की आयु के बीच लगाए जाते हैं। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं उपचारात्मक स्वास्थ्य सेवाएं।
वे सेवाएं जो व्यक्ति के बीमार होने के उपरांत प्रदान की जाती है उपचारात्मक स्वास्थ्य सेवाएं कहलाती है। ठीक है, उदाहरण जैसे राष्ट्रीय मलेरिया निवारण कार्यक्रम, राष्ट्रीय टीबी निवारण कार्यक्रम। ठीक है, इस तरह का उपचारात्मक स्वास्थ्य सेवाओं पर 1990 के दशक के पहले भारत में विशेष रूप से जोर दिया जाता है। वर्तमान में हम निरोधात्मक स्वास्थ्य सेवाओं पर विशेष जोर देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं आयुर्वेद। लिखेंगे सबसे पहला पॉइंट, भारत की प्राचीनतम चिकित्सा प्रणाली। एक पॉइंट हो गया। दूसरे पॉइंट में लिख सकते हैं आयुर्वेद ऋग्वेद का अंग है। सेकंड पॉइंट लिख सकते हैं आयुर्वेद विश्व की प्राचीनतम चिकित्सा प्रणालियों में से एक है। यह विज्ञान, कला और दर्शन का मिश्रण है। आयुर्वेद के नाम का अर्थ होता है जीवन से संबंधित ज्ञान। ठीक है साथियों, तो आयुर्वेद हमारे आयुष मंत्रालय द्वारा भी शामिल किया गया है चिकित्सा पद्धति में। बीच में कुछ वर्षों में आयुर्वेद थोड़ा सा कमज़ोर हो गया था, परंतु वर्तमान में सरकार इसको अधिक मात्रा में प्रमोट कर रही है। ये सभी बातें आपको पता होना चाहिए। प्रतिरक्षण एक जैविक प्रक्रिया है जो संक्रमण, बीमारी या अन्य अवांछित जैविक हमलावरों के लिए पर्याप्त पर्याप्त जैविक रोग प्रतिरोध होने की स्थिति का वर्णन करती है। ठीक है, ये सबसे पहले प्रतिरक्षण को बताएंगे क्या है। प्रतिरक्षण के अंतर्गत शरीर में कृत्रिम रूप रूप से रोग प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न की जाती है। जैसे हमारा जो संपूर्ण टीकाकरण कार्यक्रम है वो प्रतिरक्षण के लिए ही किया जाता है, ताकि बॉडी में एक इम्यून सिस्टम जनरेट किया जा सके जैविक हमलावरों के प्रति। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पर्यावरण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी की परिभाषा पूछिए। तो एग्जैक्ट परिभाषा लिखते हैं तो हमें उसका विशेष बेनिफिट मिलता है। परिभाषा इस तरीके से लिखेंगे, पर्यावरण की परिभाषा में जल, वायु, भूमि और जल, वायु, भूमि और मानव जाति और अन्य जीवित जीव जंतु, वनस्पति, सूक्ष्म जीव एवं संपत्ति के बीच परस्पर आंतरिक संबंधों या परस्पर संबंधों को शामिल किया जाता है। यह अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में आया था, जो कि लिखा ही है। इसकी धारा दो में इसको परिभाषित किया गया है। ठीक है, पर्यावरण संरक्षण के उद्देश्य से ये अधिनियम लाया गया था। क्लियर है? तो साथियों ध्यान रखना, इस तरह के सटीक पॉइंट लिखे जिससे कि आपको three out of three marks मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन था CRY, child rights and you. Second, तो इसका फुल फॉर्म लिखेंगे सी आर वाई का, चाइल्ड राइट्स एंड यू. बच्चों के लिए खुशहाल बचपन सुनिश्चित करने की दिशा में यह संस्था जो है काम करती है। ठीक है, और इस संस्था की स्थापना 1979 में हुई थी। ठीक है साथियों, इस तरह के पॉइंट्स आप लिख सकते हैं। इसके फाउंडर कौन है उनके बारे में भी लिख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट लिखेंगे एन एल यू। तो एन एल यू राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय कहा जाता है। इसका फुल फॉर्म हमेशा लिखें जब भी कोई शॉर्ट में पूछा जाए तो। इसकी स्थापना 1986 के एक्ट के तहत 1987 में की गई थी। बार काउंसिल के माध्यम से एक एक्ट लाया गया था और उसी के माध्यम से 87 में इसकी स्थापना की गई थी। पहला एन एल यू जो था देश का वो बेंगलोर में स्थापित किया गया था। वर्तमान में सिक्सटीन क्या है, सोलह कानूनी ऐसे राष्ट्रीय विधि शिक्षा के लिए ऐसे सोलह संस्थान हैं। मध्य प्रदेश में भी भोपाल में एक एन एल यू है। इस तरह की जानकारी आप इस तरह के क्वेश्चन में लिखेंगे। व्यावसायिक शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा में छात्रों को व्यापार के आधारभूत सिद्धांतों तथा प्रक्रियाओं को शिक्षण किया जाता है। फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे।
ठीक है, सेकंड पॉइंट में लिखेंगे कि इस शिक्षा एवं प्रशिक्षण के माध्यम से व्यक्ति को किसी कार्य का विशेष कौशल प्रदान किया जाता है। उदाहरण के लिए जो आईटीआई और पॉलिटेक्निक कॉलेज है उसमें व्यावसायिक शिक्षा पर विशेष रूप से ध्यान दिया जाता है ताकि व्यक्ति को जस्ट एजुकेशन के बाद ही एक जॉब दी जा सके। ठीक है, तो जॉब ओरिएंटेड शिक्षा होती है ये व्यावसायिक शिक्षा। नेक्स्ट लिखेंगे मानव संसाधन पूंजी। इसमें लिखेंगे शिक्षा, स्वास्थ्य और कौशल से युक्त मानव जो अर्थव्यवस्था में आर्थिक योगदान करता है उसे मानव संसाधन पूंजी कहते हैं। मानव पूंजी में आर्थिक विकास को तेजी से बढ़ावा मिलता है। मानव संसाधन पूंजी देश की आर्थिक विकास समृद्धि के लिए में भी महत्वपूर्ण योगदान निभा सकती है। इसलिए वर्तमान में मानव को संसाधन में परिवर्तित करने के लिए सरकारों का विशेष जोर होता है। क्लियर है? सिविल अधिकार, तो सबसे पहले सिविल अधिकार के बारे में बताएंगे। सिविल अधिकार से ऐसे ऐसा अधिकार जो संविधान के अनुच्छेद सत्रह द्वारा अस्पृश्यता का अंत किए कर दिए जाने के कारण किसी व्यक्ति को प्राप्त होता है। इन अधिकारों की अवहेलना करना एक दंडनीय अपराध है, ये विशेष रूप से लिखेंगे साथियों। ठीक है, सिविल अधिकार के लिए ही इस अनुच्छेद को आधार बनाकर सिविल संरक्षण, सिविल अधिकार संरक्षण अधिकार 1955 लाया गया था। ठीक है, उसमें भी सिविल अधिकार को परिभाषित किया गया है। ये सभी बातें लिखेंगे। पैरामेडिक्स, अस्पताल में मुख्य चिकित्सक के सहायक चिकित्सक को पैरामेडिक्स कहा जाता है। क्लियर है? इसके अंतर्गत नर्स, फार्मासिस्ट, लैब टेक्नीशियन, इस तरह के लोग आते हैं जो कि चिकित्सक की सहायता करते हैं। पैरामेडिक्स एक विज्ञान है जो पूर्व अस्पताल की आपातकालीन सेवाओं से संबंधित माना जाता है। ठीक है, जो कि डॉक्टर के साथ साथ मैंडेटरी ही होते हैं, इसलिए इन्हें लास्ट देखेंगे प्रजनन दर। तो प्रजनन दर को डिफाइन करेंगे। सबसे पहले प्रति 1000 महिलाओं पर जन्मों की औसत संख्या को प्रजनन दर कहते हैं। इसे कई अन्य वे में भी परिभाषित किया जा सकता है। ठीक है साथियों, भारत में प्रजनन दर बताएंगे, कहीं पर आपको 2.2 और कहीं पर 2.3 मिलेगी। भारत की जो औसत प्रजनन दर है, मध्य प्रदेश की औसत प्रजनन दर है वो 2.7 है। ठीक है साथियों, और बता देंगे कि ये प्रजनन दर है जो हमारा लक्ष्य है भारत का वो 2.1 पर लाना है। इस तरीके से हम थ्री मार्कर को डिस्कस करेंगे। तो साथियों, हमें थ्री मार्कर में इन सभी छोटी छोटी और बारीकियों का ध्यान रखना है। इसी तरीके से सटीक पॉइंट लिखना है, कम शब्दों में लिखना है और समय की बचत करना है, जिससे कि आपको थ्री थ्री मार्कर में बहुत अच्छे मार्क्स आ सकें। Thank you for watching. इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you all.